तो दोस्तों Study Keeda EDUCATION में आपका स्वागत है। नेक्स्ट हमारा एस्से है one rank one pension scheme जो सरकार ने स्टार्ट की थी, तो उसके ऊपर भी एस्से बन सकता है। एस्से हमारे पास लगभग पंद्रह एस्से है जो हम अच्छी तरीके से उनको करते हैं। उनकी पीडीएफ मैं प्रोवाइड करवा दूंगा, EXAM क्लियर डॉट कॉम पर आज शाम तक डलवा देता हूँ। उन सभी को पीडीएफ को आप सिंपली डाउनलोड करना और जाते जाने से पहले एक बार इनको रीड कर लेना सभी को, ठीक है। तो भारतीय सेना को वीरता, अनुशासन और साहस का अदम्य मिसाल माना जाता है। विभिन्न युद्ध प्रणालियों में भारतीय सेना संभवतः दुनिया की सबसे अनुभवी सेना है, परंतु यह विडंबना ही कही जाएगी कि एक ओर जहां भारतीय सैनिक अपने जीवन की परवाह किए बिना राष्ट्र को समर्पित हैं, वहीं दूसरी ओर उन्हें पेंशन जैसी मूलभूत आवश्यकता के लिए संघर्ष का सामना करना पड़ रहा है, संघर्ष करना पड़ रहा है, ठीक है। तो ये हमने स्टार्टिंग में भाई प्रॉब्लम बता दी कि one rank one pension explain करने से पहले हमने बता दिया कि भाई भारतीय सेना के बारे में बताया हमने, फिर हमने एक्सप्लेन किया कि उन्हें जो मूलभूत आवश्यकता जो कि पेंशन है उसके लिए उन्हें लेने के लिए भी यानी संघर्ष का सामना करना पड़ रहा है। नेक्स्ट क्या है, समान रैंक समान पेंशन से आशय है कि अलग-अलग समय पर रिटायर्ड हुए एक ही रैंक के दो सैनिकों को समान पेंशन देना। वर्तमान समय में सेवानिवृत्त होने वाले सैनिक के समय जो नियम होगा इसी के अनुसार पेंशन देने का प्रावधान है। उन्नीस सौ तिहत्तर, उन्नीस सौ तिहत्तर के समय समान रैंक व समान पेंशन के आधार पर सैनिकों को पेंशन दी जाती थी, जिससे पेंशन सेना में अन्य क्षेत्रों की में अधिक थी। श्रीमती इंदिरा गांधी की अध्यक्षता में तीसरे वेतन आयोग के समय यह व्यवस्था समाप्त कर दी गई, ठीक है। तो पहले थी, जैसे कि हमने बताया है कि उन्नीस सौ तिहत्तर में समान रैंक व समान पेंशन के आधार पर सैनिकों को पेंशन दी जाती थी, जिससे कि पेंशन क्या है अन्य क्षेत्रों से अधिक मिलती थी। लेकिन श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने तीसरे वेतन आयोग में यह व्यवस्था खत्म कर दी। परंतु वर्तमान सरकार ने दो हज़ार दस में बनी कोश्यारी समिति के सुझावों के आधार पर, दो हज़ार दस, दस है वो, कोश्यारी समिति के सुझावों के आधार पर पाँच सितंबर दो हज़ार पंद्रह को यू आर ओ पी योजना, O R O P, O R O P योजना लागू की। ओ आर ओ पी के तहत वित्तीय वर्ष दो हज़ार पंद्रह दो हज़ार सोलह में एक हज़ार करोड़ का बजट होगा। इस योजना के अंतर्गत पेंशन रिवीजन की अवधि तीन, पाँच वर्ष रखी है। पूर्व रिटायरमेंट वाले सैनिकों को इससे अलग रखने तथा सैनिकों की विधवाओं को पेंशन देने जैसी व्यवस्था कार्यप्रणाली है, जिससे सैनिकों का मनोबल बढ़ने, उनके भविष्य की चिंता खत्म होने, सेवानिवृत्त होने के बाद स्वावलंबन जैसी जीने तथा वित्तीय संतुलन स्थापित करने जैसे लाभ होंगे। तो उन्हें क्या-क्या लाभ होंगे अगर हम ऐसी स्कीम्स अगर स्टार्ट कर देते हैं जो कि रिटायर्ड होने वाले बंधु उनको अलग कर लें, या फिर पाँच साल तक हमारी जो पेंशन है वो रिवीजन हो, तो इससे यानी कि उनका मनोबल बढ़ेगा, बढ़ेगा और भविष्य की चिंता खत्म होगी। भाई उन्हें सेवानिवृत्ति यानी कि अगर भाई वो उनकी JOB खत्म हो जाती है तो उनके बाद भी यानी कि स्वावलंबन खुद से अपना जीवन व्यतीत करें वो, तो ये सारी चीज़ें हैं। परंतु पेंशन के कारण सरकार के राजस्व में नेगेटिव इफेक्ट्स क्या हो सकते हैं इसके? पेंशन की परंतु पेंशन के कारण सरकार के राजस्व में कमी, वीआरएस को अलग रखने से कम सैनिकों को लाभ, सैनिका में उच्च सैनिकों में सेना में उच्च स्तर पर लापरवाही इस योजना के प्रासंगिक प्रश्न चिन्ह है। अतः सैनिकों की मांग पर आधारित विचार कर वित्तीय बजट बजट को बढ़ाकर, भाई जो सेना वाला जो बजट है जहाँ से हम इसको जो पेंशन जहाँ से हम देते हैं उसको बढ़ाकर सैनिकों, देश के सैनिकों को वित्तीय रूप से स्वावलंबी और समृद्ध बनाने के लिए ओआरओपी एक अभूतपूर्व कदम है। लास्ट में हम क्या लिखेंगे, सरकार को इसमें उचित परिवर्तन करते हुए इस योजना के द्वारा सैनिकों के भविष्य को उज्जवल बनाने हेतु सुदृढ़ प्रयास करना चाहिए। ठीक है, तो ये हम ऐसे भाई two seventy two seventy five में हमने इसको समाप्त कर दिया, तो इस एस्से को हम सिंपल याद कर लेंगे। ठीक है, तो दोस्तों देखो एस्से कुछ भी आ सकता है। पिछली बार सीजीएल के अंदर सभी करंट के टॉपिक करके गए थे, लेकिन फिर भी यानी कि जो हमारे एक तरीके से स्टैटिक बोल सकते हैं टॉपिक हमारा भूकंप आ गया जो कि अनएक्सपेक्टेड था। वहाँ पे आपको ऑप्शन कुछ भी नहीं मिलेगा, सिंपल एक ऐसे आएगा उसके ऊपर आपको लिखना है। तो फिर भूकंप आ गया तो इस आपको यानी कि जो नॉर्मल टॉपिक है जैसे कि सुनामी या फिर प्रदूषण, तो इस तरह के टॉपिक भी आपको करने चाहिए, साथ में करंट के साथ भी करने चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो please like and subscribe my channel Study Keeda. Thank you दोस्तों।